आ, मत किया कर इतना गुरूर अपने आप पर ए इंसान, मत किया कर इतना गुरूर अपने आप पर ए इंसान, ना जाने कितने खुदा ने तेरे जैसे बनाकर मिटा डाले। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया चल रही। इन्हीं उम्मीदों के साथ आज का सेशन शुरू होता है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है ये। इस क्लास को पूरा एंड तक आपको देखना है। अगर आप इसे यूट्यूब पर डेमो देख पा रहे हैं, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम कहीं भी, या फिर आप ऐप में इसे रेगुलर देख रहे हैं, कहीं भी हैं, याद रखिएगा कम समय में ज़्यादा कंटेंट मिलेगा। अगर आपको math में कुछ भी नहीं आता है, इस क्लास को देखने के बाद आपके अंदर एक नई ऊर्जा, एक नया जुनून आएगा। नहीं आएगा तो लास्ट में दस गाली देना पक्का मंजूर है। चलो दस मिनट देना मुझे, दस मिनट के पहले जाना नहीं। लेकिन आइए क्या क्या पढ़ेंगे इसमें। पहले हम पढ़ेंगे तीन डिजिट का एडिशन, फिर सेंटीमीटर और मीटर में कंपेयर करना है, क्योंकि इस क्लास का जो लेवल है वो थर्ड लेवल है, यानी कक्षा तीन के लेवल का math है। अगर आपको और ज़्यादा हाई फाई चाहिए तो फिर आपके काम का ये क्लास नहीं है। अगला देखना, हाँ, एड्ज एंड कॉर्नर पहचानना, मतलब किनारे और कोना में अंतर निकालना। हो सकता है आपको बहुत सारी चीज़ें इसमें नहीं पता है, अभी देखोगे समझ में आएगा। छोटी और बड़ी वस्तुओं का ज्ञान, इतनी चीज़ें जो है हम इस सेशन में सीखने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं पहले से। थ्री डिजिट का एडिशन सभी देख रहे हो, ठीक है, देखो मगर प्यार से। पहले का आंसर कितना आएगा? आ, कोई भी एनीवन कमेंट कर सकता है अपने मन से। आओ चलो देखते हैं। चलो भैया, सेवन फाइव कितना होगा? ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू, क्योंकि ऐसे लिखते हैं ना ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का जो ये टू है वो यहाँ पे हो जाएगा और वन ये हो जाएगा, कैरी इसके खोपड़ी पे हो गया। Nine two eleven, eleven one twelve का टू, इसमें भी क्या आया, वन कैरी आया, इसके ऊपर हो गया। थ्री वन फोर और वन ऊपर वाला फाइव, कोई डाउट नहीं। अगला नाइन थ्री कितना होगा भाई, ये भी हो जाएगा वही nine one ten two twelve, तो ट्वेल्व का ये टू जो है यहाँ रहेगा और ये वन यहाँ कैरी हो जाएगा। अब टू वन थ्री और वन कैरी फोर, इसमें कोई कैरी नहीं आया, थ्री थ्री सिक्स। सबको समझ में आ रहा है? कोई डाउट परेशानी होगी तो बता देना, टेंशन नहीं लेने का। इसमें फोर सिक्स टेन यानी छः चार दस का जीरो हासिल आया कितना, एक, और जीरो में जीरो जोड़ोगे तो जीरो ही रहेगा और फिर उसमें हासिल जोड़ दोगे तो वन हो जाएगा। ये चार तीन सात, डन। अगला देखो भैया, ये three six nine five six यानी छः पाँच ग्यारह का एक, हासिल इसमें भी एक आ रहा है, चार तीन सात और एक आठ, कोई डाउट नहीं किसी को। ये क्वेश्चन नेक्स्ट खुद से करना है।
पक्का सभी कर लेंगे। चलो देख लो पूरा स्क्रीन, आगे बढ़ें। देखिए इसमें बहुत मज़ेदार है, इंटरेस्टेड है, क्योंकि ये थर्ड क्लास के लेवल का है। तो इसमें बच्चों के लिए मैं बहुत सारी चीज़ें लाया हूँ। केला लाया हूँ, कुआँ लाया हूँ, सिख की पगड़ी लाया हूँ, हाथी लाया हूँ, कंप्यूटर और गन्ना सब लाया हूँ। आइए इसमें क्या करना है, कंपेयर करना है सेंटीमीटर या मीटर। मतलब ये जो यहाँ पर नाम या चित्र दिए गए हैं ये सेंटीमीटर में हो सकते हैं या मीटर में, आप इसे सोच के बताओगे, ठीक है। चलो सेंटीमीटर और मीटर होता क्या है, मैं इसके लिए आपको एक औजार ला के दिखा देता हूँ, रुके रहो। मेरे पास मीटर वाली एक पटरी भी थी, लेकिन अभी इस समय प्रेजेंट में नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत नालायक टाइप के रहते हैं साथी, वो उठा ले जाते हैं। फिलहाल ये मैं इंची टेप ले आया हूँ, आप देख लो। भैया सेंटीमीटर क्या है जानते हो? आ, सेंटीमीटर बाबू आप ऐसे नहीं समझ पा रहे होंगे, काफ़ी दूर है वहाँ से। सेंटीमीटर का मतलब इतना बड़ा, आप आ, जैसे देखो, आ, एक मिनट बस दिखा रहा हूँ, देखो समझना टाइम लगेगा। ये जितना ही दिख रहा है ना, ये आपको दिख रहा है कि नहीं? जूम करेगा तो दिखेगा। इतना क्या है, सेंटीमीटर है, इतना एक सेंटीमीटर है। यानी मोटा मोटा आप ये जान लो, मैं नाप के दिखा दूं आपको, तो मेरा जो ये अंगूठा है ना हाथ का, अरे जिसमें नेल पॉलिश लगाते हैं, इतना तो आप सभी जानते हो, नहीं जानते तो आपके घर में भाभी होंगी, मम्मी होंगी, उनसे पूछ लेना कि नेल पॉलिश कहाँ लगाते हैं। हम्म? नाखून पॉलिश बोलते हैं ना शायद ऐसे। तो जिसमें नाखून पॉलिश लगाते हैं ना, ये एक सेंटीमीटर से कम होता है, चाहे वो लेडीज का हो चाहे जेंट्स का हो। सॉरी, एक सेंटीमीटर से कम नहीं यार, ज़्यादा होता है। एक मिनट फिर से नाप लेने दो मेरा, हो सकता है कुछ महिलाओं में और बड़ा होता है। हाँ, एक से दो सेंटीमीटर होता है, मतलब एक सेंटीमीटर से ज़्यादा होता है, दो से कम होता है। तो कोई भी अगर लेडीज होंगी, लड़कियों महिलाओं में ज़्यादा होगा तो दो सेंटीमीटर का होगा, दो से ज़्यादा कभी नहीं होगा, ठीक है। तो यानी जो ये नेल होता है, नाखून जहाँ लगाते हैं, नाखून पॉलिश, वो क्या होता है, एक सेंटीमीटर से बड़ा और दो से छोटा। तो आप ये तो समझ गए होंगे कि एक सेंटीमीटर का मतलब क्या होता है, समझ गए ना। अब चलो अब बताओ, अब width of a computer screen, एक कंप्यूटर स्क्रीन की जो चौड़ाई है वो किसमें हो सकती है, मीट सेंटीमीटर में या मीटर में, किसमें हो सकती है बताओ। ये मिट ना जाए यार, इधर ले आऊँ, नहीं मिटेगा ना, नहीं मिटेगा, ठीक है चलो। एक कंप्यूटर स्क्रीन की जो चौड़ाई है भैया वो क्या हो सकती है बताओ, सेंटीमीटर में हो सकती है कि मीटर में? देखो बहुत सिंपल है, ये कंप्यूटर स्क्रीन है, इसकी ये चौड़ाई है, ये सेंटीमीटर में होगी कि मीटर में? भाई सिंपल सी बात है, बहुत सारे कंप्यूटर आपने देखे होंगे, हमारे पास भी एक दो डिब्बा यहाँ पे रखे हुए हैं, इनकी चौड़ाई देख लो, ये ये क्या है, कंप्यूटर है। मैं पूरा प्रैक्टिकली सब कुछ दिखाऊंगा आपको। इसकी चौड़ाई, ये चौड़ाई जानते हो? हम्म, यही ना, ये तो ऊंचाई हो गई। तो ये मीटर में नहीं है, अगर हम मीटर में नापेंगे तो भैया मीटर का मतलब जानते हो कितना होता है, गिर ना जाए ये, नहीं फुट फाट जाए इसी में। देखो मीटर का मतलब होता है सौ सेंटीमीटर।
आ, रुको, आ, मीटर का मतलब इतना होता है, इतना इतना दिख भी नहीं रहा आपको इसमें, ठीक है। तो अगर इसे हम मीटर से नापेंगे ना भैया तो इतना होता है, पूरा आपको नहीं दिख रहा ना इतना, जितना मैं पकड़ा हूँ, इधर मैं जहाँ पकड़ा हूँ और इधर जो इतना निकला हुआ है, ये इधर नहीं, पूरा पूरा जितना इधर निकल रहा है, तो इतना बड़ा कंप्यूटर की स्क्रीन नहीं होती, यानी मीटर में तो कतई नहीं होती है। कंप्यूटर की जो स्क्रीन होती है वो सेंटीमीटर में, और दुकान पे जब बिकता है तो इंच में कहते हैं, मैकबुक तेरह इंच का है हमारा जो है, हाँ ठीक है, हमारा लैपटॉप, हमारी एलसीडी कहते नहीं, हमारे घर में बत्तीस इंच की टीवी लगी है, तो मीटर में नहीं नापते कभी भी, ठीक है। जो डिजिटल पैनल है जिस पे आप पढ़ रहे हो ना, ये डिजिटल पैनल पचहत्तर इंच का है, ठीक है, कितना है, सेवेंटी फाइव इंच का ये पैनल है। पूरा पूरा अगर हम नापें तो एक बार में हाथ फैला के नहीं नाप सकते हैं, इतना चौड़ा है ये, समझ रहे हो? तो समझ गए ना, यानी कंप्यूटर स्क्रीन की जो चौड़ाई है भैया वो मीटर में नहीं नापी जाएगी, किस में नापी जाएगी बाबू, सेंटीमीटर में, समझ गए। तो इस चित्र को मैं यहाँ से हटा दूंगा, अब जिसका काम हो जाएगा उसको हटा दूंगा क्योंकि जगह नहीं मेरे पास, ठीक है, डन। तो पहले का आंसर क्या हो गया, पहले का आंसर हो गया बाबू सेंटीमीटर में, ठीक है। दूसरा, अब देखो ये चीज़ मिटाने के लिए देखता हूँ मिट जाए, ठीक है, हाँ मिट गया, ठीक है, डन, सेंटीमीटर में, ठीक है भैया। लेंथ ऑफ अ पगड़ी वन बाई सिख, सिख जो पगड़ी पहनते हैं इनके लिए बहुत ही सम्मानीय चीज़ होती है ये, ये मीटर में हो सकती है कि सेंटीमीटर में, बताओ। इसका ये मतलब नहीं कि इतनी बड़ी खोपड़ी है तो मीटर सेंटीमीटर किसमें, जो पगड़ी का कपड़ा होता है देखे हो, गमछा देखे हो, क्यों भाई ऐसे ही तो होता है ना, जो लोग बांधते हैं पता होगा ना, हम्म अक्सर लोग हमारे हरियाणा से भी हैं, केरला कर्नाटका से हैं, दूर दूर से हैं, सब लगभग सब कई तरह के लोग हैं। तो ये कपड़ा तो बड़ा होता है ना जो सिर में बांधते हैं, एक रुमाल थोड़ी होती है। जैसे आपने तौलिया देखा होगा, टॉवल बाथिंग वाला, वो तो बड़ा भारी होता है, मतलब वजन में, बाकी लंबाई उसकी ज़्यादा भारी नहीं होती है। तो मीटर में आप कह सकते हो, ठीक है। पगड़ी को किसमें आप मीटर में कह सकते हो, लेकिन सेंटीमीटर में भी कह सकते हो तो कोई गड़बड़ नहीं है, इसको दोनों में किया जा सकता है, ठीक है। लेकिन नॉर्मली क्या बोलेंगे, कहते हैं डेढ़, वैसे लगभग फिट में नापते हैं कपड़े वगैरह। इसको भी फिलहाल अगर आप सेंटीमीटर मीटर दोनों कह सकते हो, सिचुएशन पर डिपेंड करता है। छोटा बच्चा है तो छोटी पगड़ी रहेगी, उसका कपड़ा छोटा रहेगा, बड़ा बच्चा है तो बड़ा रहेगा। तो एक मीटर तो मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा हो जाएगा। हाँ एक मीटर लंबाई हो सकती पगड़ी की। लो ये नापने वाला है मेरे पास, एक मीटर लंबाई पगड़ी हो सकती ना, इतनी बड़ी हो सकती, कोई बड़ी नहीं। हाँ मीटर में आप कह सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं। इसको क्या कह सकते हो आप, मीटर में कह सकते हो।
ठीक है भैया, देख रहे हो ना इनको, पगड़ी वालों को, दद्दा लोग को देख रहे हो ना, ये सभी को समझ में आया ना? ये कपड़ा बड़ा सा होता है तौलिया जैसे जो ना बांधते हैं, ऐसा नहीं होता छोटा सा एकदम। ठीक है, तो इसका काम हो गया इस फिगर का, तो मैं इसको हटा देता हूँ। यार ये तो बहुत कुछ लेके चला गया। ठीक है, डन, आगे बढ़े, कोई दिक्कत नहीं। चलो अब कह रहा है वन ईयर ओल्ड चाइल्ड, एक साल का छोटा बच्चा क्या मी, एक मीटर लंबा हो जाएगा? हम्म, एक साल का छोटा बच्चा बिल्कुल पिल्ला जैसे रहेगा, जैसे यहाँ पे देखो एक है ना, देखो कितनी प्यारी गुड़िया है ना, खेल रही है। हम्म, मीटर में तो नहीं होगी कभी, ये छोटी सी है ना ये, तो सेंटीमीटर में ही कह सकते हो इसे, क्या सेंटीमीटर में, समझ गए ना? तो बच्चा क्या हो सकता है सेंटीमीटर में। अगला बनाना, एक केला, भैया बहुत इंटरेस्टेड चीज़ है ये, बताओ एप्पल मीटर में हो सकता है? कहीं देखे हो इतना बड़ा केला, इतना बड़ा? हाँ देखे हो कहीं इतना बड़ा केला? नहीं देखे हो ना। तो केला हमेशा आप सिंपल में कह सकते हो सेंटीमीटर में ही हो सकता है। किसमें? सेंटीमीटर में हो सकता है। ठीक है भैया। एन एलिफेंट, एक हाथी, चल भैया हाथी मेरा साथी, आजा आजा राजा, तुम इधर आजा। चलो अब बताओ हाथी क्या हो सकता है? मीटर में हो सकता है कि सेंटीमीटर में? भैया ओ ये हर जगह से मीटर में हो जाएगा। हाथिया की लंबाइया कम से कम दो मीटर होगी इसे। देखियो हाथी के अगर पास जाके खड़े हो गए तुम ऐसे करके ना, तब वो नहीं पहुंच पाओगे, इतनी बड़ी होती है। अरे गैया भैंसिया इतनी बड़ी बड़ी होती है, हाथी तो बहुत बड़ी होती है। तो ये खतरनाक प्राणी जो आपको दिख रहा है ना, वैसे खतरनाक नहीं होते सभी फिलहाल के लिए। देखो पूरा स्क्रीन में दिखा दूं तो मैं आप तब भी छोटा पड़ जाएगा, ये इतना बड़ा हाथी है ये, इसको हल्के में ले रहे हो का? ये तो मेरा दादा बन गया है ना, कितना बड़ा लग रहा है ना ये। हम्म, तो हाथी की लंबाई मीटर में ही होगी, ये सेंटीमीटर में नहीं होगी। चल भैया हाथी मेरे साथी तुम निकल लो यहाँ से, कुछ मिटाए तो नहीं ना? नहीं, ठीक है। तो हाथी की लंबाई किसमें? मीटर में, कंफर्म है। पगड़ी तो भी मीटर में आप कह सकते हो, ये तो मैं सेंटीमीटर लिख दिया गलती से। ठीक है। शुगर केन, गन्ना, आप कमेंट करके बताओ मुझे गन्ना क्या हो सकता है, मीटर में सेंटीमीटर में? बोलो। गन्ना देखे हो, गन्ने की फसल ईख, गन्ने के शेर में, गन्ने के शेर में नहीं, गन्ने के खेत में घुस गया शेर। चलो बताओ, ऐसा लग रहा है हम गन्ने के खेत में आके हल गए हैं। हम्म, तो गन्ना भैया मीटर में हो सकता है, क्योंकि एक मीटर इतना बड़ा होता है, जितना बड़ा मैं खड़ा करा हूँ, नीचे दिख रहा है ना आपको? ऐसे नहीं दिख रहा है, एक मिनट रुक जाए यार, ये दोनों तरफ दिख रहा है ना, जितना पकड़ा हूँ इतना एक मीटर होता है। तो गन्ना तो बहुत बड़ा बड़ा होता है यार, गन्ना आप कह सकते हो मीटर में, क्या कह सकते हो इसको, मीटर में कह सकते हो, ठीक है भाई। गन्ना क्या कह सकते हो बाबू, मीटर में कह सकते हो इसको तुम। ये छोटा हो जाए यार, क्या देखो मिट गया ना इधर साइड में, सब चौपट हो गया ना। रुको बैक आता हूँ, चलो गया ना गया अपनी जगह, ठीक है। तो शुगर केन किसमें, मीटर में। इस तरह से बताओ वाल की चौड़ाई, कुआँ, कुआँ की जो डेप्थ होती है इसको क्या बोलते हैं, चौड़ाई को डेप्थ या क्या बोलते हैं भाई, ये क्या हो सकती है? कुआँ देखे हो, वेल, कुआँ की बड़ी इंटरेस्टेड कहानी है, अगर आप सुनना चाहो तो मैं बताऊं। दिख रहा है, लग रहा है कि मैं पूरा कुआँ में ही घुस गया हूँ, है ना, गजब का दिख रहा है ना, इतना बड़ा होल, पूरी दुनिया समा जाए इसमें, लग रहा है ऐसा। जानते हो जब हम लोग छोटे थे, अरे यार छोटे क्या, क्लास सिक्स तक कुआँ से पानी भर भर के हम लोग ने नहाया है, पिया भी है, यहाँ तक कि भैंस तक धुला है, समझ रहे हो। और हम लोग के जहाँ पे पानी खींच के ले जाते थे ना, बत्तीस फीट की वो रस्सी लगती थी, उबहन बोलते थे उसको, रस्सा, बत्तीस फीट की। उस रस्से का वजन इतना होता था कि उस अवस्था में हम लोग का जितना वजन रहता था ना, उस रस्से का वजन छोटे बच्चों के वजन के बराबर रहता था। हम लोग थोड़े बड़े हो गए थे छः सात में, तो थोड़ा ज़्यादा भारी थे, इतना भारी रस्सा रहता, समझ रहे हो। कभी कभी अगर हाथ से रस्सी छूट जाती थी तो हम लोग उसको छोड़ देते थे। घर वाले सिखाए थे एक बच्चा अगर कबो कबो फिसल गया, जबलटी भागने लगी ना, छोड़ देना नहीं तुम चले जाओगे उसी में। तो हम लोग छोड़ देते, रस्सी उसी जाके कुआं में गिर जाती थी। फिर पापा लोग आते थे सब, तो एक कांटा आता था लोहे का, उसको उसमें अब सबके यहाँ कुआं हुआ करता था। पड़ोसन के यहाँ जाके दूर से रस्सा मांग के लाते थे उसके कुआं का, तो उसमें बांध के कांटा ऐसे ऐसे घुमाते नचाते तो फंसा के निकलते थे। ये सब मज़ा कुछ और ही था। आजकल तो हैंडपंप है, आप स्विच दबाए पानी बह रहा है, साला इतना पानी बर्बाद होता है, कहना नहीं चाहिए। कोई कुआं से पानी भर भर बर्बाद करता है उस समय तो पता चलती कहाँ किसके दम है अंदर। एक भी पानी बर्बाद नहीं होता था गांव में। क्यों बताओ? अगर सौ फीट गहराई से तुम्हें रस्सी से पानी निकालना है तो तुम एक बाल्टी भरोगे, नहाओगे, पियोगे कि उसको फेंकोगे? दूध से ज़्यादा कीमत इसकी होती थी। दूध तो ऊपर मिल जाता था, गैया भैंसिया ऊपर रहती थी, लेकिन पानी अंदर से निकलता था। बहुत ज़्यादा पुरानी बात नहीं, हम 120 साल के नहीं हैं, बस आज के ज़्यादा से ज़्यादा 10-15 साल पहले होती हैं चीज़ें। फ़िलहाल तो इस वीडियो में आ ही गई बात, तो इमोशन है, मैंने आपको दिखाई दिया, बाकी इनको साइड में कर दो। तो कुआं की जो चौड़ाई है वो मीटर में हो सकती है। किसमें? मीटर में हो सकती है कुआं की चौड़ाई, ठीक है।
सेंटीमीटर में भी नापने को तो सेंटीमीटर में भी नाप सकते हो, लेकिन जो पॉसिबल है मीटर में उसको मीटर में ही बोलेंगे, सेंटीमीटर में नहीं बोलेंगे। ठीक है, सभी समझ गए? तो कोई डाउट परेशानी नहीं किसी को? आ, चल भैया ठीक है, डन, बात पक्की, कोई दिक्कत नहीं किसी को। ये क्लोन बन गया यार, क्या हो गया, ये डिलीट नहीं हो रहा, जाने दो, चलो हटाओ। तो ये हो गया, आगे बढ़े नेक्स्ट। चलो ये चैप्टर कंप्लीट। ये सब काहे को था यार, मजा आ रही कि नहीं? देखो अब तक सिर्फ हम बोलते थे, अब हम दिखाएंगे एक एक, अब दिखाएंगे, सिर्फ बोलेंगे नहीं। इतना कर्जा उधारी ये बोर्ड का है करवाया है, इसीलिए तो, इसीलिए तो कहते हैं आप लोग क्लास को ज्वाइन करिए जिससे कुछ कर्जा कम हो सके। अब मैं रो तो नहीं सकता आप लोग के सामने आकर के कि मैं बर्बाद हो गया, मैं लुट गया, भगवान ना करें कैसा हो। इसलिए मैं थोड़ा सम्मान के साथ कहता हूँ आप लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज्वाइन करें, जिससे सब पूरा हो सके, आपको हम और बेहतर सुविधा दे सकें, है ना। तो उम्मीद है कि आप भावनाओं को समझ रहे होंगे। आगे बढ़ें। इसमें क्या करना था? हाँ, इसमें भी वही बताना था कि कौन सेंटीमीटर में और कौन मीटर में। हम्म, ऐसा ही कुछ था। अ, इसमें कौन सेंटीमीटर में और कौन मीटर में, हम्म। बता लोगे ना पक्का? हम्म, ये क्या है? ये केंचुआ है। अ, इसमें वो लगाना था सही और गलत मैच करवाना था। ये तो सब एक में लिख दिया हूँ, रुको एक मिनट, क्वेश्चन मुझे देखने दो। इसमें मैच करवाना था कि कौन किसकी लंबाई कितना हो सकती है, ठीक है। आप लोग मुझे बताओ कि केचुए की लंबाई कितना हो सकती है? एक किलोमीटर हो सकती है क्या? केचुए की लंबाई वन किलोमीटर हो सकती है? नहीं, एक मीटर केचुए की लंबाई होना बहुत मुश्किल है। एक मीटर केचुआ, इतना लंबा केचुआ होता नहीं, मैं देखा नहीं अपनी ज़िंदगी में। तो एक मीटर बहुत बड़ी बात है। तो अगर केचुए की लंबाई की बात करें तो ये भी क्या होगा भैया, सेंटीमीटर में होगा। हाँ, ये बचवा जो है ये सेंटीमीटर में हो सकता है, ये भी मीटर में नहीं। और ये साड़ी है, ये महिला नहीं है, इसको मत देखो, ये देखो साड़ी, यहाँ पर दिखाया गया सिर्फ साड़ी, एक ही उद्देश्य है साड़ी दिखाना। तो साड़ी जो है वो मीटर में हो सकती है। आपने देखा होगा साड़ी के कपड़े बड़े होते हैं, आपके घर में माताएं बहनें होंगी, भाभी लोग होंगी, कोई होगा तो आपने देखा होगा कि जो साड़ी अगर सुखाने के लिए कहीं डाली गई, आपने देखा होगा तो बहुत बड़ी होती है, है ना, पूरा रस्सी भी जगह ले लेती है पूरा जहाँ पे डालते हैं उसको, अगर आपने उसको फैला रखा है तो। तो क्या है, सेंटीमीटर में हो सकती है?
हाँ सेंटीमीटर में आप नाप सकते हो, लेकिन ये मीटर में नापी जाएगी अगर दोनों ऑप्शन है तो, क्योंकि मीटर में आसानी होगी, ठीक है। तो इसको आप क्या कह सकते हो, सेंटीमीटर में। आपको यहाँ पर यही समझना है कि कौन सा फिगर जो है वो मीटर में हो सकता है, कौन सेंटीमीटर में और कौन किलोमीटर में। तो बताओ रोड, रोड को सेंटीमीटर में नापना आसान है कि किलोमीटर में? बताओ। रोड एक सड़क पाँच पाँच सौ आठ आठ सौ किलोमीटर लंबी होती है, अगर उसको सेंटीमीटर में नापेंगे ना, लड़का बच्चा पापा मौसिया सब आ जाएंगे, भी नाप नहीं पाएंगे, समझ रहे हो? तो रोड को हमेशा क्या करेंगे, किलोमीटर में नापेंगे, क्योंकि बहुत बड़े बड़े रोड होते हैं, इनकी दूरियां बहुत ज़्यादा होती हैं। इसमें आपको एक चीज़ समझना है, एज एंड कॉर्नर, ये एज, एज बोलते हैं इसको, एज नहीं, मुझे इंग्लिशिया थोड़ा कम आती है, इसको एज बोलते हैं। क्यों, मैं सही पढ़ रहा हूँ ना? ये होता क्या है मैं आपको ये सिखाना चाहता हूँ, कॉर्नर क्या होता है समझना। आ, आजा भाई तुम आजा, आजा आजा मेरे राजा, दिख रहा है ना इसमें, अच्छे से दिख रहा है ना, एकदम बढ़िया दिख रहा है ना? ठीक है, इसी में आपको समझा दूंगा आज। चलो आओ। आ, देखो मेरे भैया, यहाँ पे समझने की कोशिश करना आप पूरा भरपूर। सबसे पहले एड्ज की बात करेंगे, किनारे की बाद में। एड्ज मतलब ही किनारा होता है। तो ये जो फिगर है ना, ये क्या एड्ज है, ये दिख रहा है ना इधर, ये जो साइड साइड का पूरा किनारा है, इसी को एड्ज बोलते हैं। सही बोल रहा हूं ना मैं? बताओ, इसी को तो एज बोलते हैं ना। थोड़ा और कलर कर लो। ये जो है क्या है, एज है, ये जो साइड साइड वाला है। समझ में आया ना? हाँ, सबको समझ में आया? इसको क्या बोलते हैं, एज बोलते हैं। किसको? अरे ये साइडिया को, इसमें सटा ही रहना चाहिए। ये मेरा कहीं कहीं टेढ़ा हो जा रहा, भाग जा रहा, अलग बात है, बाकी सटा होना चाहिए ये। फिर कॉर्नर कहाँ गया? ए रज्जा चच्चा हो, कॉर्नर या कोना ये होता है ये, अगर इसी में मैं दिखाऊं इसमें तो ये होता है, ये इसमें ये है, इसमें ये है, इसमें ये है, यानी कितने कोने हैं अगर इसमें बताऊं। देखो एक कोना ये हो गया, एक कोना ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया। इन्हीं को क्या बोलते हैं, कॉर्नर बोलते हैं। समझ रहे हो? इनको क्या बोलते हैं, कॉर्नर बोलते हैं, कोना बोलते हैं। ठीक है, जैसे अगर मैं पूछूं इसमें कितने कॉर्नर हैं, बताओ, बता लोगे इसमें कितने कॉर्नर हैं क्रॉस में? तो देखो एक कॉर्नर इधर है, एक इधर है, दो तीन, यहाँ पर एक चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। कितने कॉर्नर थे? बारह कॉर्नर थे उसमें। इसमें कितने कॉर्नर हैं? एक दो तीन चार।
समझ में आया? अगर इसमें किनारों की बात करें ए E D G E edge की तो कितने हैं? एक एज ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है, चार है। समझ में आया ना? बहुत अच्छे समझ रहे हो, कोई डाउट होगा तो बता देना, बिल्कुल तकलीफ नहीं लेना एकदम। क्लास थर्ड लेवल अभी पहुंचे हो, अभी और आगे जाना है। जिनको मैथ सीखना है मैं एक ही अनुरोध करूंगा कि सारा भाग देखेंगे, बीच में छोड़ छोड़ के नहीं जाएंगे, नहीं तो पूरा असली वाला मजा नहीं आएगा। हो सकता है कि इसमें से आप बहुत सारे टॉपिक जान रहे होंगे, लेकिन मेरे भाई अगर एक भी टॉपिक मिस हुआ तो सही नहीं। हम्म क्लास रिकॉर्ड हो रही, रात के एक बज के छब्बीस मिनट हो रहा है और हमारी कोशिश है अब जो बच्चे पढ़ने में सीरियस हैं सिर्फ उनको पढ़ाना, बाकी जो कमेंट में मज़ा लेने आते हैं हेलो गुड्डू भैया कैसे हो, हेलो पूजा खाना खाई कि नहीं, उनका उद्देश्य वही है, वो कुछ दिन आएंगे बस। ऐसे लोगों का मेरा अब टारगेट नहीं है। अब तक मैं ऐसे लोगों को खुश रखता था चलो आ रहे हैं लोग, नहीं। आगे बढ़ें। तो अब मुझे कमेंट करके बताओगे या फिर आप व्हाट्सएप पे लिख के भेजना, समझ गए हो ना? इस वाले फिगर में कितने एड्ज हैं, कितने कॉर्नर हैं, इसमें बताना, इसमें बताना कितने एड्ज हैं, कितने कॉर्नर हैं, सारे में बताना जितने फिगर हैं, ठीक है। तो ये तीन दो पाँच, पाँच पाँच दस, पाँच पंद्रह, पाँच बीस, कितने हैं कुल? बीस आकृतियां हैं, बीस तो इधर हैं। ए भैया बहुत है यार, रुक जा बताऊं कितना है। एक दो तीन चार पाँच, पच्चीस हैं कुल पच्चीस। अब इन पच्चीसों में मुझे आप बताओगे कि कितने एड्ज हैं किसमें, कितने कॉर्नर हैं, बता लोगे ना सभी? इन सब में मुझे बताना, नंबर अभी लास्ट में दिखाऊंगा, उस पर भेजना। जो बच्चे एप्लीकेशन में ज्वाइन किए हैं उनका मैं खुद चेक करूंगा, और जो बच्चे यूट्यूब या कहीं पे डेमो इसे देख रहे हैं उनका हमारी टीम के द्वारा चेक किया जाएगा, वो सिर्फ वीडियो में वहीं कमेंट करेंगे जहां पे रहेंगे, ठीक है। मैं कैमरे की बैटरी बदलूंगा, सिर्फ एक मिनट टाइम लगेगा, जाना नहीं कोई भी, उसके बाद मैं तुरंत आ रहा हूँ, ठीक है भैया। जस्ट आ रहा हूँ, मुझे लगता है कैमरा बैटरी चार्ज भी नहीं होगी शायद, कुछ पता नहीं लग रहा है, चार्ज नहीं है, थोड़ा रुक जाना यार, अब तो हो गया धोखा तो क्या करूँ, बैटरी डिस्चार्ज हो गई है, थोड़ा सा रुक जाना मेरे भाई, मेरे बाबू, मेरे राजा, थोड़ा सा रुक जाना यार, संभल गई बैटरी। चलो आगे बढ़ें। आ, पेन कहाँ रख दिया, इतना हो गया ना, तो आ जाओ आगे। क्या है इसमें, आगे जो चीज़ें थी वो हो चुकी हैं मुझे लग रहा है। अब ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, इसको देख लीजिए, आप लोगों के लिए ही है, स्पेशली इसको बनाया गया है। ये कहती है कि इसका जो नेक्स्ट पार्ट है इस सीरीज का, क्योंकि हम बहुत मेहनत करते हैं अब कंटेंट पे, अब तक 10 मिनट में मेहनत करके हम आपको एक घंटा पढ़ा देते थे, लेकिन अब हम आपके लिए एक घंटा मेहनत करते हैं तो 10 मिनट में पढ़ाते हैं, जिससे आपका टाइम बचा सकें। अपना टाइम तो हम झोंक ही रहे हैं, ठीक है। तो इस सीरीज का अगला नेक्स्ट पार्ट यूट्यूब पर मेरे भाई 1 जनवरी 2023 को आएगा, नए साल के दिन, इस सीरीज का, जिसका नाम है क्वालिटी बैच, ठीक है। और जो बच्चे ऐप में ज्वाइन हैं या फिर आप भी ज्वाइन हो सकते हैं, अगर आप एप्लीकेशन में आ जाते हैं तो आप इसका सीरीज रेगुलर देख पाएंगे, एप्लीकेशन में रेगुलर चलेगा, ठीक है। यूट्यूब पर लाने के लिए क्लास हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है, तो यूट्यूब पर हम लाएंगे अब 1 तारीख को इसका अगला सीरीज, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर से जा करके ये PVR study app आप डाउनलोड कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे, तो इसमें आप रेगुलर इस सीरीज को देख पाएंगे। या फिर या फिर आप इंतजार करें, 1 जनवरी को हम आएंगे इसका नेक्स्ट पार्ट लेकर के, ठीक है। हम्म, आएगा जरूर, वेट करना होगा। और 22 से लेकर के 31 तक, 2022 तक सेवन्थ क्लास का मैथ हम यूट्यूब पे आपको देंगे। सेवन्थ क्लास का एनसीईआरटी, उसमें बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें पढ़ाई जाएंगी, जैसे परिमाप, ठीक है, क्षेत्रफल, यानी कुल मिला के हम आपको मेंसुरेशन वाला अध्याय पढ़ा रहे हैं। क्लास 7 में मेंसुरेशन वाला चैप्टर पढ़ाएंगे, 22 से लेकर के 31 अक्टूबर तक, आप सॉरी दिसंबर तक, आप इसे जरूर देखिएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है भैया। तो यूट्यूब पर हम आपको 22 से 31 तक ये चीज़ पढ़ाएंगे, मेंसुरेशन पढ़ाएंगे, ठीक है, क्षेत्रफल, परिमाप, त्रिभुज, वृत्त, ये सारे कॉन्सेप्ट एकदम बढ़िया पिला देंगे खोल के। इसको देखना जरूर रात 9 बजे, ठीक है। कोई डाउट, तकलीफ, दुख दर्द तो बता देना। चलें आगे बढ़ें। स्क्रीन पर नीचे नंबर चल रहा था अब तक, अगर आपने देखा होगा तो उस पर संपर्क करिए, ठीक है। हाँ, अगर आप इसे कहीं डेमो के रूप में देख रहे हैं तो नंबर पर संपर्क करेंगे तो आप इनकी हाँ, सारी सीरीज को देख पाएंगे। कोई डाउट रह गया तो बता दीजिएगा। बिल्कुल टेंशन नहीं लेना जिंदगी में, बिंदास जीना है। आप हर किसी को खुश नहीं कर सकते हैं और हर एक परिस्थिति को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, इसलिए अगले को बदलने के स्थान पर, परिस्थितियों को बदले के ने के स्थान पर खुद को बदलिए। खुश रहने का यही एक फंडा है। अगला बदल गया, अगला अपने हिसाब से चल रहा है, हम उसे कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। अगला कुछ भी हो सकता है, कोई इंसान हो सकता है, कोई वस्तु हो सकती है, कोई मशीन हो सकती है, कोई प्राणी हो सकता है, कोई जीव निर्जीव कुछ भी हो सकता है। वो बदल सकता है, वो मर सकता है, वो नष्ट हो सकता है, हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। समझ रहे हो? हमारी कोई बहुत ही प्यारी वस्तु है, अचानक भूकंप आया, गिर गया, फूट गया, क्या करें, हम उसको पकड़ नहीं सकते ना। हमारा कोई बहुत ही प्यारा है, हमें नहीं धोखा दे रहा, बहुत ही लॉयल है, बहुत ही ईमानदार है, रोड पे गया, उसका एक्सीडेंट हो गया, मर गया, तो क्या करेंगे हम? कंट्रोल नहीं कर सकते ना। लेकिन हमें आगे कैसे जीना है, कैसे क्या करना है, वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है।
तो ये ज्ञान की बात थी, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत थैंक यू. उम्मीद है कि आप इससे काफ़ी कुछ सीखे होंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में। अगर आप एप्लीकेशन में देख रहे हैं तो कल, और अगर यूट्यूब पर हैं तो फिर एक तारीख का वेट करें इस सीरीज का नेक्स्ट पार्ट। कल वीडियो आएगा क्लास सेवन्थ का मेंसुरेशन। Thank you.